जी, अस्सलाम वालेकुम शेख।
वालेकुम अस्सलाम।
जी शेख, मेरा इंटरनेट का सवाल था, पिछली बार भी मैंने पूछा था, थोड़ा इनकम्प्लीट रह गया था, उसको मैं पूरा कर जी, शेख ने कहा था कि हम हम बस ये हमको अगर पता है 100% तो तभी हम रोकेंगे वो इंटरनेट शेयर करने से, 100% पता है तो।
जी बोलिए। जी।
अभी मैं आपको बताता हूँ कि हमको हम इंसान हैं, हम हमको थोड़ा-सा अंदाज़ा होता है कि मैं मैं खुद कंप्यूटर मैकेनिक हूँ, तो हम पुराने कंप्यूटर खरीदते हैं, 10 में से 9 कंप्यूटर को मैं खोल के देख के बोल सकता हूँ कि ये 3 साल चलेगा या नहीं चलेगा।
ठीक है।
उसी तरीके से बाइक मैकेनिक है, वो आवाज़ सुन के ही अ, क्या बोलते हैं, आवाज़ सुनते ही वो वो बोल सकते हैं कि भाई ये गाड़ी चलेगी या नहीं चलेगी। पर वो 100% वो 100% वो लोग नहीं बता सकते हैं, 95 5% वो लोग बता सकते हैं।
ठीक।
तो उसी तरीके से हमको अंदाज़ा होता है कि भाई कौन इंटरनेट लगाएँगे तो उसका गलत इस्तेमाल करेगा। 100% नहीं पर कुछ हद तक। तो इस मामले में कैसे हम करेंगे? और इस सवाल का दूसरा हिस्सा ये है कि एक एरिया मैनेजर होता है इंटरनेट में, एरिया मैनेजर
जी।
जी।
तो पूरा पूरे एरिया में वो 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 इंटरनेट का ज़िम्मेदार होता है।
ठीक है।
तो उसमें तो फिर ये तो प्रोबेबिलिटी है ही कि को, कोई ना कोई तो उसका गलत इस्तेमाल करेगा ही। तो वो पोस्ट कैसे?
हुँ।
<coughs> इनका भाई का सवाल जो है वो इस बात से मुतालिक है कि आ, किसी के बारे में हमें यकीन के साथ तो पता नहीं है कि वो इसका गलत इस्तेमाल ही करेगा जो सामान मैं उसको दे रहा हूं, लेकिन मुझे ज्यादा गुमान ये है, मेरा ज्यादा रुझान इस बात की तरफ है कि इसका गलत इस्तेमाल ही करेगा।
जी शेख। जी।
इसको फुक़हा की इस्तिलाह में ज़न्ने गालिब कहा जाता है, शरीयत की इस्तिलाह में।
जी। जी।
और शरीयत में ज़न्ने गालिब का हुक्म यही है कि वो यकीन के दर्जे में है,
जी।
बल्कि बेशतर अहकाम का ताल्लुक ज़न्ने गालिब से ही है। तो ज़न्ने गालिब मतलब जिधर आपका रुझान ज्यादा हो उसको ज़न्ने गालिब कहा जाता है। तो ज़न्ने गालिब पर यकीन का हुक्म ही लगता है।
जी।
तो अगर आपको का गालिब गुमान यह है कि इसका गलत इस्तेमाल करेगा तो इसे आप यकीन के दर्जे में ही रखेंगे। और ये बहुत सारे बल्कि बेशतर मसाइल में ज़न्ने गालिब का एतबार किया जाता है। तो अगर आपको लगता है कि ज्यादा इम्कान यही है, इस आदमी के अहवाल से यही पता लग रहा है कि गलत इस्तेमाल करेगा, तो नहीं दुरुस्त है उस, उसको कोई भी ऐसी चीज देना जिसका वो गलत इस्तेमाल करे। अब इसी जवाब से आपका जो दूसरा दूसरा सवाल है उसका जवाब भी आप समझ सकते हैं। जो एरिया मैनेजर है, जो डिस्ट्रीब्यूट करता है और देखभाल करता है लोगों के कनेक्शन की, अगर उसको पता है ज़न्ने गालिब है किसी के बारे में कि ज्यादा इम्कान यही है कि गलत इस्तेमाल कर रहा है, तो नहीं उसके लिए दुरुस्त है कि उसको दे।
जी। हुँ।
हम नहीं, नहीं, हम इंटरनेट सेल नहीं करते हैं। सेल तो कंपनी सेल मैनेजर तो अलग होता है।
मैं उससे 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 मसला नहीं, उससे फर्क नहीं पड़ता है जवाब पर।
हम बस इंटरनेट को मैनेज करते हैं।
जवाब सिर्फ मसला यह है कि जिसको आप जिसको आप सर्विस प्रोवाइड कर रहे हैं, चाहे इंटरनेट की सर्विस या किसी और चीज की सर्विस, आपको अगर पता है इस सर्विस का हराम इस्तेमाल हो रहा है, या तो आपको यक, बिल्कुल यकीन होगा हंड्रेड परसेंट, या आपको हंड्रेड परसेंट नहीं लेकिन ज़न्ने गालिब आपका गालिब गुमान ये है कि इसका गलत इस्तेमाल ये कर रहा है, तो किसी भी तरह की सर्विस जिसका हराम इस्तेमाल हो नहीं दुरुस्त है उसको देना।
जी। जी।
अच्छा शेख, एक लास्ट पॉइंट है।
जी, इब्राहिम भाई।
जी, जी, एक लास्ट पॉइंट है। अब एक घर में 10 लोग होते हैं, तो ये पूरा कंप्लीट हो जाएगा, सिर्फ पूरा मसला कंप्लीट हो जाएगा। अगर एक एक घर में 10 लोग हैं और हमको गुमान ये है कि भाई 3 लोग तो गलत इस्तेमाल करेंगे, बाकी का तो अ, हमको कुछ नहीं मतलब 50-50 चांस है, उसका हमको कुछ अंदाज़ा नहीं है।
हुँ।
तो एक घर में एक घर में लग लगाने का क्या रहेगा?
हाँ जी, देखिए एक कायदा है शरीयत में, उसूल फ़िक़्ह में, अरबी में हो कायदा कि इज़ा इज्तमा अल हादिर वल मुबीह कुद्दिम अल हादिर।
जी है।
इसका मतलब यह है कि जब हराम और हलाल इकट्ठा हो जाएं और दोनों के दरमियान तमीज करना मुमकिन ना हो तो ऐसी सूरत में हराम को गलबा हासिल होगा, यानी हराम का हुक्म लगेगा। तो अगर उसका इस्तेमाल चार लोग उसका सही इस्तेमाल कर रहे हैं, चार लोग गलत इस्तेमाल कर रहे हैं, तो असल एतबार उसका होगा जो गलत इस्तेमाल कर रहे हैं, क्योंकि क्योंकि दर उल मफासिद औला मिन जल्बिल मसाले, कि मतलब जो गलत है उसको रोकना ये ज्यादा जरूरी है सही को हासिल करने से, तो पहले गलत को रोकना है।
जी। जी।
जी, जी। हम केबल हम अगर कनेक्टिविटी चली गई है तो हम रिपेयरिंग करते हैं इंटरनेट की।
जी।
तो रिपेयरिंग करना कैसा हुआ फिर? अगर चलिए मान लिया था कि से सेल करने का तो।
देखिए वो भी रिपेयरिंग भी सर्विस ही है, ये भी वही मसला है। आपको अगर पता है कि ये जो मैं इसका कंप्यूटर रिपेयर कर रहा हूं ये गलत इस्तेमाल करता है इसका, तो नहीं दुरुस्त होगा वो सर्विस देना उसको।
जी। लेकिन कैसा होता है ना शेख, ये फ़ील्ड ऐसी है ना कि उसमें एग्ज़ैक्ट बता ही नहीं सकता आदमी कि इसका सही इस्तेमाल है या गलत क्योंकि या तो वाज़ेह होगा, गलत इस्तेमाल अगर है तो
अब आप तो नहीं नहीं तो वो तो वो तो दावा कर रहे हैं ना, जाहिर है वो दा, वो तो दावा कर रहे हैं हमारे सामने कि हमारा गालिब गुमान यही है,
हुँ, जी। अब वो अल्लाह आलम कैसे हो रहा है, लेकिन अ, मैंने जहाँ तक देखा है इस फ़ील्ड में मामला यही होता है ना कि शेख जिसके ताल्लुक से या तो वाज़ेह होता है कि ये गलत ही इस्तेमाल करेगा या तो कोई एक ऐसी हाँ, या तो नहीं पता होता है या तो कोई कंपनी होती है जो अ, मतलब कोई भी काम करने वाली है, हम उसमें इंटरनेट प्रोवाइड कर देते हैं।
या तो नहीं पता होता है।
अब उसमें वर्कर्स लोग उसके वाई-फाई यूज़ करते हैं या पीसीज़ में उसको लगाया जाता है, तो अब उसपे डिपेंड नहीं होता है कि कौन कैसे यूज़ कर रहा है, कौन अच्छा यूज़ कर रहा है, कौन बुरा यूज़ कर रहा है। हमारा मेन मकसद जो मेन मोटिव है, वो तो कंपनी को प्रोवाइड करना है जो हलाल काम कर रही है।
हाँ जी बिल्कुल। और अंदर क्या हो रहा है हमें नहीं पता है आपको, आप हुक्म नहीं लगा सकते कि उसके वर्कर उस क्या करते हैं उसके साथ।
जी, जी, जी।